हेलो बच्चों, a very good evening to all of you. तो आज बच्चों हम पढ़ेंगे oxidation, reduction और Redox Reaction. तो ये Chemical Reaction and Equation का लेक्चर नंबर 7 है, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग और 11th और 12th point of view बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है oxidation, reduction and redox reaction. तो चलो फिर शुरू करते हैं। कॉपी और पेन निकाल लो और हेडिंग लगाओ oxidation. Oxidation तो oxidation मतलब एक रिएक्शन होती है बच्चों जिसमें क्या किया जाता है, ऑक्सीजन ऐड होता है या फिर हाइड्रोजन रिमूव होता है, ठीक है ना। तो लिखो द Chemical Reaction डेफिनेशन लिखो, the chemical reaction in which, the chemical reaction in which, the chemical reaction in which oxygen is added with reactant, oxygen is added with reactant, reactant और, और hydrogen, hydrogen is removed from reactant, hydrogen is removed from reactant, दोनों में से एक हो सकता है, हाँ? ऑक्सीजन इज एडेड और hydrogen is removed from reactant, और रिएक्टेंट पे कुछ प्रोसेस हुई तो क्या मिलेगा, प्रोडक्ट मिलेगा। To give product, to give product is called, is called, इसको क्या बोलेंगे, oxidation. समझ रहा है, इसको बोलेंगे oxidation. तो ऐसी Chemical Reaction जिसमें क्या हो, एक तो ऑक्सीजन ऐड हो या फिर हाइड्रोजन रिमूव हो, इसको हम क्या बोलेंगे, oxidation. क्या बोलेंगे, oxidation. Let us, uh, try to explain this kind of reaction with example. तो first example is addition of oxygen. Okay, oxidation किसको किसको बोलेंगे, पहले तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। जैसे कि सपोज आपने कार्बन सॉलिड ले लिया, इसमें ऑक्सीजन गैस डाल दिया तो क्या मिलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस। गैस को आप एरो अपवर्ड बताओगे या फिर गैस लिख सकते हो, डजंट मैटर। यहाँ पर गैस भी लिख दोगे तो भी चलेगा, ठीक है। इट रिप्रेजेंट फिजिकल स्टेट। तो इस रिएक्शन में रिएक्टेंट के साथ ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, hence it is a oxidation reaction. ये क्या हो गई, oxidation reaction. ओके, अब सेकंड वन, सेकंड वन आप इसको ऐसे भी कह सकते हो, removal of hydrogen, removal of hydrogen, hydrogen remove होना, हाइड्रोजन का रिमूव होना किसमें से, रिएक्टेंट में से। Best example C two H five dash O H, इसका नाम होता है बच्चों इथाइल अल्कोहल। क्या नाम होता है, इथाइल अल्कोहल। ये कार्बन कंपाउंड होते हैं, detail में इस पे एक सेपरेट चैप्टर है आपके सेकंड टर्म में पढ़ेंगे वहां पर। अभी तक के लिए इतना याद रखो कि भाई ये इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला है। इसकी रिएक्शन अगर आप मेटल के साथ करोगे, कौन से, सोडियम मेटल के साथ, तो मेटल के साथ रिएक्ट होने पर यह हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करेगा। कैसे, C two H five dash O, C two H five dash O, इसके जगह आ जाएगा एन ए, और क्या बचेगा, एच। तो एच का कोई मीनिंग नहीं होता बच्चों, एच टू होता है हमेशा। तो अगर एच टू करना होगा तो यहाँ 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी 2 हो जाएगा, ये 2 हो गया तो इसको भी 2 करना पड़ेगा, तो H two gas will be इवॉल्व। तो इसका नाम क्या होता है? Sodium ethoxide, sodium ethoxide. तो इसको बोलेंगे सोडियम इथॉक्साइड, समझ रहे हो? इसको क्या बोलेंगे? Sodium ethoxide. By the way इसके प्रोडक्शन से हमें कोई लेना देना नहीं, इंपॉर्टेंट ये है कि इस, <clears throat> इस रिएक्शन में क्या हुआ, हाइड्रोजन गैस बन के बाहर गया, तो इसको हम क्या बोलेंगे? Oxidation बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Oxidation. तो पहले में क्या हुआ, ऑक्सीजन ऐड हुआ, दूसरे में क्या हुआ, हाइड्रोजन बाहर गया। तो ऑक्सीजन का ऐड होना या हाइड्रोजन का बाहर जाना, इसको कहते हैं oxidation. थर्ड वन होता है, अ, अ, gaining, sorry, donating the electron या losing the electron is also called as oxidation. मतलब अगर किसी में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन नहीं होता तो फिर कैसे डिसाइड करेंगे? Losing of electron is also called as oxidation. जैसे कि सपोज जिंक है बच्चों, तो ये सॉल्यूशन में गया Zn plus plus ion के फॉर्म में और इसने दो, दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिए, तो ये कौन सी प्रोसेस है? Oxidation. तो oxidation कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है? Addition of oxygen, removal of hydrogen, losing of electron. Okay, addition of oxygen, removal of hydrogen, losing of electron, all these three process can be called as oxidation. ये सभी प्रोसेस को हम क्या बोल सकते हैं? Oxidation बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? Oxidation. ठीक है, अब जिसके वजह से oxidation होता है उसे कहते हैं ऑक्सीडेंट या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। जिसके वजह से oxidation होता है उसको हम क्या कहते हैं? ऑक्सीडेंट या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, तो नेक्स्ट हेडिंग होगी हमारी ऑक्सीडेंट। कौन सी? ऑक्सीडेंट, या फिर इसको क्या बोलेंगे? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, एजेंट मतलब जो oxidation करवाएगा, जो oxidation करवाएगा। जैसा हमारा होता है ना, कौन सा होता है, बैंक में एजेंट होता है, हर जगह हमारा एजेंट होता है, ठीक है ना। तो एजेंट क्या करता है, हमारा काम करता है। वैसे ही oxidation जो करवाता है उसे बोलेंगे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है ना। अब सिंपली एक इसमें रिएक्शन पढ़ेंगे बच्चों, हम देख लो। सपोज हमने इथाइल अल्कोहल लिया, C H three dash C H two dash O H. क्या सर बच्चों को बेवकूफ बना रहे हो, अभी तो आपने इथाइल अल्कोहल ऐसे लिखा था C two H five dash O H, तो इसी को स्प्लिट किया ना बच्चों, C two H five dash O H, इसको कंडेंस फॉर्मूला कहते हैं, नजदीक लाके लिखा ना, okay, C two H five dash O H, ये, ये सेम है बच्चों। तो ये हो गया इथाइल अल्कोहल। तो ऐसे क्यों लिखा अभी समझ में आएगा, इथाइल अल्कोहल, ठीक है। अब इसका oxidation कराना है, oxidation कराना है तो क-, किधर से ऑक्सीजन लाना पड़ेगा, तो जि-, जिसके मदद से आप ऑक्सीजन लाओगे उसको बोलेंगे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो यहाँ पर किसके मदद से लाओगे आप, यहाँ पर लोगे, हाँ, यहाँ पर हम लेंगे K two C R two O seven, बहुत फेमस है बच्चों, इसका नाम है पोटेशियम डाइक्रोमेट। पोटेशियम डाइक्रोमेट, दो क्रोमियम है ना, पोटेशियम डाइक्रोमेट, और इसमें डालेंगे डाइल्यूट एसिड, कौन सा, H two S O four. Dilute मतलब वीक, जिसमें पानी ज्यादा और एसिड कम हो, ऐसे को डाइल्यूट कहते हैं बच्चों। तो डाइल्यूट एसिड अगर डालोगे आप तो ये नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेगा, जिसको हम ब्रैकेट में ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। सर अब ये कैसे प्रोड्यूस करेगा वो मैं बताऊंगा आपको, घबराना मत, इसके बाद का वही पॉइंट है, ठीक है।
तो ये, ये हम ले लेते हैं दो ऑक्सीजन, कितने? दो ऑक्सीजन। तो होगा क्या बच्चों, देख लो, यहाँ का H2, यहाँ का H2 और यहाँ का एक O, बाय प्रोडक्ट हो जाएगा H2O। क्या हो जाएगा? H2O, और बचेगा क्या? C H C dash C O O H। एक ही लिया ना ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन लिए थे हमने, तो एक ऑक्सीजन ले लिया, तो क्या मिलेगा? C H three dash C O O H. इसका नाम याद रखो बच्चों, फिर से मैं बोलूंगा, ये हम सेकंड टर्म में डिटेल में पढ़ेंगे कैसे बना क्या बना। तो इसका नाम होता है एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड। तो इस रिएक्शन से हमें सीखना था ऑक्सीडेंट। तो मुझे बताओ बच्चों, इसका यहां पर oxidation हुआ, क्या हुआ? Oxidation हुआ। कैसे पता लगा? बिकॉज इसमें क्या ऐड हुआ? ऑक्सीजन, इसलिए इस पर प्रोसेस कौन सी हुई? Oxidation. किसके वजह से हुई? इसके वजह से हुई, इसके वजह से। तो ये क्या हो गया? ऑक्सीडेंट या फिर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्या हो गया? Oxidising agent. तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की डेफिनेशन क्या होगी? द केमिकल कंपाउंड, क्या बच्चों? द केमिकल कंपाउंड और substance which bring about an oxidation. The chemical compound, लिखो डेफिनेशन, द केमिकल कंपाउंड, ऐसा chemical compound, the chemical compound which brings, which brings about oxidation, the chemical compound which brings about an oxidation, an oxidation reaction, जो oxidation reaction करवाता है, which brings about an oxidation reaction। अब कैसे करवाएगा? ऑक्सीजन अवेलेबल करके। Okay, bring about oxidation reaction by making oxygen available, by making, by making oxygen available, oxygen available, available मतलब उपलब्ध कराना, available, available is called, is called, उसे क्या बोलेंगे? ऑक्सीडेंट। तो जो ऑक्सीजन अवेलेबल करवाएगा किसके लिए? Oxidation के लिए, उसे बोलेंगे ऑक्सीडेंट। क्या बोलेंगे? ऑक्सीडेंट। तो ये रिएक्शन में ऑक्सीडेंट कौन है? K two C R two O seven और डाइल्यूट H two S O four का मिक्सचर क्या है बच्चों? ऑक्सीडेंट है। अब हम क्या करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पढ़ेंगे जो oxidation अवेलेबल कराते हैं और कैसे करवाते हैं ये भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो various oxidant which generate nascent oxygen, various, various oxidant मतलब जो ऑक्सीडेंट मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो oxidation करवाते हैं। Various oxidant which produce, which produce nascent oxygen, nascent मतलब फ्रेश बच्चों, हाँ, नेसेंट ऑक्सीजन, नेसेंट ऑक्सीजन। और एक मेथड होती है नेसेंट ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट करने की, उसको स्क्वायर ब्रैकेट में या राउंड ब्रैकेट में लिखते हैं बच्चों, ठीक है। स्क्वायर या राउंड ब्रैकेट में अगर आपने ओ लिख दिया, इसका मीनिंग होता है फ्रेश या नेसेंट ऑक्सीजन। तो इसमें पहला है बच्चों नंबर वन ओजोन, नंबर वन क्या है? ओजोन, पढ़ा होगा आपने, ठीक है ना, ओजोन। ओजोन का फॉर्मूला होता है O3। अब ये कैसे नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस करवाएगा देख लो। O3 simply बच्चों, O3 unstable होता है, इसकी रिएक्शन हो जाएगी और ये देगा O2 और एक ऑक्सीजन बचा, उसको हम लिखेंगे स्क्वायर ब्रैकेट में। What is difference between this and this oxygen? This is nascent oxygen, fresh oxygen, freshly form oxygen, nascent oxygen होगा, ठीक है। तो ये नेसेंट ऑक्सीजन पहले कौन प्रोड्यूस किया? ओजोन ने। दूसरा होता है बच्चों H2O2, इसे हम कहते हैं हाइड्रोजन पेरोक्साइड। इसका नाम क्या होता है बच्चों? हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ठीक है, अच्छे से याद रखना, ट्वेल्थ में बहुत काम आएगा। हाइड्रोजन पेरोक्साइड, क्या? हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो ये कैसे प्रोड्यूस करेगा देख लो, simply H2O2 that gives H2O, H2O मतलब पानी, पानी, और इसके साथ एक ऑक्सीजन बाजू में चला जाएगा और इसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिखेंगे और this is nothing but nascent oxygen. क्या होगा ये? नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। अब थर्ड वन हम क्या करेंगे, पोटेशियम डाइक्रोमेट में बच्चों के टू सी, चलो इसको मैं मेट देता हूं बच्चों, रब कर दूंगा, जगह है, अच्छे से देखेंगे। हो गया ये दो, चलो ये दो हो गए, और दो है बच्चों, एक है पोटेशियम डाइक्रोमेट और दूसरा है पोटेशियम परमैंगनेट। एक है पोटेशियम डाइक्रोमेट और दूसरा है पोटेशियम परमैंगनेट, ठीक है। तो देख लो बच्चों क्या होगा, पोटेशियम डाइक्रोमेट होता है K two C R two O seven. अब इसकी बैलेंसिंग समझना जरूरी है। और एक होता है पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर, ठीक है, तो प्लस प्लस, ओके। चलो तो इसमें डालेंगे, इसका नाम लिख देता हूं बच्चों में, इसका नाम होता है potassium permanganate, potassium sorry dichromate, दो है ना, दो क्रोमियम है इसलिए डाइक्रोमेट, ठीक है। और इसका नाम होता है पोटेशियम परमैंगनेट, पोटेशियम परमैंगनेट। अब ये दोनों क्या करने वाले हैं, नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने वाले हैं। कैसे, उसकी बैलेंस रिएक्शन आपको मैं बताऊंगा। इसमें क्या करना है, हमें एसिड डालना है H two S O four, अभी देखा था ना हमने K two C R two and dilute H two S O four की जोड़ी, ठीक है। इसमें भी हमें डालना है H two S O four. अब हम देखेंगे ये कैसे प्रोड्यूस करेगा, क्या प्रोड्यूस करेगा, नेसेंट ऑक्सीजन, ठीक है। तो यहां पे क्या हो जाएगा बच्चों देख लो, अब, अब देख लो बच्चों, आराम से समझो, छोटी छोटी इंफॉर्मेशन आपके पास होना जरूरी है। ये होता है K plus, K plus C R two O seven minus minus simple, और ये होता है H plus, H plus S O four minus minus. तो अगर ये के दो और एस ओ फोर अगर कंबाइन हो गए बच्चों तो क्या मिलेगा, के टू एस ओ फोर, इसको बोलेंगे पोटेशियम, पोटेशियम सल्फेट। लेकिन इसका कोई काम नहीं, अब आ गया इसलिए नाम लिख दिया मैंने पोटेशियम सल्फेट। हमारा मेन टास्क क्या है, हमें नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस करना है, ठीक है। अब क्रोमियम जो होता है बच्चों, क्रोमियम की वैलेंसी होती है तीन, क्रोमियम की वैलेंसी क्या होती है, तीन होती है, ठीक है ना। तो क्रोमियम की वैलेंसी होती है तीन, ठीक है, तो क्रोमियम क्या करेगा, क्रोमियम होगा हमारा, अ, क्रोमियम होगा, अ, प्लस प्लस प्लस। अब इसके साथ अगर S O four minus minus combine करके आपको फॉर्मूला अगर बनाना है बच्चों, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तीन से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और दो से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, सी आर, देख लो बच्चों, C R two, C R two S O four taken thrice, chromium sulphate, क्या नाम आएगा इसका, क्रोमियम सल्फेट, क्रोमियम सल्फेट। अब क्यों किया क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, उसके लिए याद रखो बच्चों, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करने से क्या हो जाएगा, ये टू से मल्टीप्लाई किया ना इसको, two into plus three, sorry two into plus three ये हो गया प्लस सिक्स, और थ्री इंटू माइनस टू ये हो गया minus six, plus six minus six balance हो गया, तो C R two S O four taken thrice, ठीक है, तो इस तरह से होगा। अब देख लेंगे बच्चों, आराम से समझो, पोटेशियम कितने हैं, दो, तो यहाँ भी पोटेशियम दो है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब, अब देख लो बच्चों, एस ओ फोर कितने हैं, एस ओ फोर है तीन और एक चार, एस ओ फोर कितने हैं, तीन और एक चार, तो इसको कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कर दिया। तो सल्फर का कोई प्रॉब्लम है क्या, नहीं, सल्फर एस ओ फोर तो बैलेंस हो गया। अब चेक करते हैं हाइड्रोजन के बारे में, हाइड्रोजन कितने हैं देख लो, चार दो नहीं आठ हाइड्रोजन है, आठ हाइड्रोजन है। यहाँ पर कहीं पर हमने हाइड्रोजन यूज किया क्या, नहीं यूज किया, तो वाटर रिमूव करना पड़ेगा, एच टू ओ रिमूव करेंगे। तो हाइड्रोजन, अ, कितने हैं, आठ, आठ हाइड्रोजन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। बस अब सिर्फ ऑक्सीजन की वैलेंसी चेक करनी है, बैलेंसिंग, ये चार ऑक्सीजन, अ, चारित्रिकम बारह ऑक्सीजन, चारित्रिकम बारह, बारह और चार सोलह ऑक्सीजन, सोलह ऑक्सीजन और ये चार ऑक्सीजन कितने हो गए, बीस ऑक्सीजन। इधर कितने ऑक्सीजन है, बीस ऑक्सीजन है। इधर देखेंगे सात और चारी चौक सोलह, सोलह और सात कितने होते हैं बच्चों, सोलह और सात तेईस, कितने होते हैं, तेईस। तो बीस यूज किए हमने, तेईस ऑक्सीजन है, बीस यूज किए, तो इसके साथ मैं लिख देता हूं प्लस थ्री नेसेंट ऑक्सीजन, हो गई बैलेंस, थ्री नेसेंट ऑक्सीजन, समझ रहे हो। तो इस तरह से यहाँ पर नेसेंट ऑक्सीजन जनरेट हो जाएंगे। तीनों कैसे होंगे, वो फ्रेश हाइड्रो, फ्रेश ऑक्सीजन होंगे, उसको हम क्या बोलेंगे, नेसेंट ऑक्सीजन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, नेसेंट ऑक्सीजन। अब यहाँ पे चलते हैं, अब क्या हो जाएगा, पोटेशियम और, अ, H two S O four से मिलेगा के टू एस ओ फोर, इसका नाम सबको पता है, potassium sulphate, plus plus manganese की वैलेंसी दो होती है बच्चों, प्लस टू होती है, तो इससे क्या मिलेगा, M N S O four, क्या मिलेगा, M N S O four, M N plus plus S O four minus minus, M N S O four plus H two वगैरह देखेंगे अब हम। तो पोटेशियम कितने हैं, दो, पोटेशियम कितने हैं, दो, इधर कितना है एक, तो पहले इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ही इसको दो से मल्टीप्लाई किया, मैग्नीज कितने हो गए दो, तो इसको भी दो से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। अब जैसे इसको दो से मल्टीप्लाई किया, एस ओ फोर कितने हो गए, दो और एक तीन, तो इसको क्या करना पड़ेगा, तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अब हाइड्रोजन कितने हो गए, तीन दोनी सहा, सहा मतलब इसको क्या करना पड़ेगा, थ्री एच टू ओ लेना पड़ेगा, थ्री एच टू ओ। अब बचता क्या है, सिर्फ ऑक्सीजन की बैलेंसिंग चेक करना होगी, ओके। तो चार दोनी आठ, चार दोनी आठ और चारित्रिकम बारह, बारह और आठ कितने, बीस ऑक्सीजन है बच्चों यहाँ पर, बीस ऑक्सीजन है, ठीक है ना, बीस ऑक्सीजन है, ओके, बीस ऑक्सीजन एटम है। चार, चार दूनी आठ, आठ और चार बारह, बारह और तीन सत्रह, सॉरी चार दूनी आठ, आठ और चार बारह, बारह और तीन पंद्रह ऑक्सीजन हो गए। कितने हो गए? पंद्रह, पंद्रह और पांच बीस, मतलब यहां पर मैं ऐसे लिख सकता हूं five freshly prepared oxygen, that is nothing but nascent oxygen. तो इस तरह से ये नेसेंट ऑक्सीजन जनरेट होता है। इसका नाम manganese sulphate, manganese sulphate, manganese sulphate. वैसे इसका कोई काम नहीं है, लेकिन रिएक्शन आ गई तो मैं बता देता हूं। इस रिएक्शन में, ये दोनों रिएक्शन में इंपॉर्टेंट क्या है बच्चों, इस नेसेंट ऑक्सीजन का प्रोड्यूस होना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से पोटेशियम डाइक्रोमेट एसिड के साथ और पोटेशियम परमैंगनेट, अ, किसके साथ बच्चों, H two S O four के साथ अगर ऐड हो गया तो वो नेसेंट ऑक्सीजन अवेलेबल करा रहे हैं, तो इसको बोलेंगे ऑक्सीडेंट। ये क्या हो गए? ऑक्सीडेंट। समझ में आया? तो ये क्या हो गए? ऑक्सीडेंट हो गए, जो oxidation की प्रोसेस करवा रहे हैं। कैसे? ऑक्सीजन अवेलेबल करवा के, तो इसको बोलेंगे ऑक्सीडेंट। तो जिसपे oxidation हो रहा है उसके साथ जो कुछ भी होगा उसे बोलेंगे ऑक्सीडेंट या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्या बोलेंगे? Oxidising agent. अब एक खेल समझ लो बच्चों, फेरस और फेरिक का, आराम आराम से। हाँ, तो एफ ई प्लस टू अगर लोगे आप तो इसे बोलेंगे फेरस। देख लो आराम से समझो बच्चों, इसको बोलेंगे फेरस। और एफ ई प्लस थ्री अगर लेंगे आप तो इसे बोलेंगे फेरिक। इसको क्या बोलेंगे? फेरिक। समझ रहे हो आप? ठीक है। अब इसके साथ हम डालेंगे S O four. S O four क्या होता है? माइनस माइनस। इसके साथ हम डालेंगे S O four minus minus. आराम आराम से समझो। तो अगर ये दोनों कंबाइन हो गए, ये plus two minus two cancel, सीधे सीधे बनेगा F E S O four. तो इस ब्यूटीफुल से कंपाउंड का नाम होगा फेरस सल्फेट। समझ रहे हो? फेरस सल्फेट क्या होगा? फेरस सल्फेट। समझ रहे हो ना क्या होगा? Ferrous sulphate. अब यहां पर सीधे सीधे करेंगे तो कैंसिल होगा क्या? नहीं, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। यहां पर चार्ज कितना है? तीन, तो इसको तीन से मल्टीप्लाई करो। यहां पर चार्ज कितना है? दो, तो इसको दो से मल्टीप्लाई करो। इसको दो से मल्टीप्लाई करने से टू इंटू प्लस थ्री ये हो गया प्लस सिक्स। तीन से मल्टीप्लाई करने से three into minus two minus six, plus six minus six cancel. तो ये क्या आ जाएगा? इसको कितने से टू से मल्टीप्लाई किया ना, तो ये आ जाएगा F E two S O four taken thrice. तो इसको क्या बोलोगे आप? इसको क्या कहा था? फेरस सल्फेट, तो इसको बोलेंगे फेरिक सल्फेट। ये क्या होगा हमारा? फेरिक सल्फेट। समझ रहे हो? तो ये क्या हो जाएगा? फेरिक सल्फेट। ठीक है, तो अब देख लो बच्चों, फेरस सल्फेट से अगर फेरिक सल्फेट मिल रहा है, फेरस सल्फेट से अगर फेरिक सल्फेट मिल रहा है, तो फेरस में क्या था? एफ ई प्लस प्लस, और फेरिक में क्या था? F E plus plus plus. तो प्लस टू का प्लस थ्री कैसे बना? प्लस इलेक्ट्रॉन, प्लस इलेक्ट्रॉन। तो एफ ई प्लस टू से प्लस थ्री बना, मतलब एक इलेक्ट्रॉन दिया उसने, तो इलेक्ट्रॉन देने को क्या कहते हैं? Oxidation. तो फेरस सल्फेट का फेरिक सल्फेट बनना, this is the process which is oxidation. Why? Because in this reaction oxygen is losing. बच्चों क्या हो रहा है? ऑक्सीजन लूज हो रहा है इसलिए, इसलिए ये क्या है, oxidation है। क्या है, oxidation. अब ये एक्चुअली में रिएक्शन कैसे होती है, थोड़ी सी बड़ी रिएक्शन है और बैलेंसिंग भी थोड़ी सी डिफिकल्ट है, लेकिन उसमें मैं आपको हिंट बता दूँगा, आपको समझ आ जाएगा, don't worry, ठीक है। तो देख लो बच्चों, आराम से समझो। अगर आपने पोटेशियम परमैंगनेट में एसिडिफाइड फेरस सल्फेट डाला, किसमें, पोटेशियम परमैंगनेट में, मतलब के एम एन ओ फोर, ये पोटेशियम परमैंगनेट है, इसमें एसिडिफाइड फेरस सल्फेट डाला, F E S O four मतलब फेरस सल्फेट डाला, कैसा एसिडिफाइड मतलब H two S O four, ठीक है। पोटेशियम परमैंगनेट में इसका नाम क्या है बच्चों, लिख देता हूँ मैं, पोटेशियम परमैंगनेट, पोटेशियम परमैंगनेट, बराबर है। पोटेशियम परमैंगनेट में अगर आपने फेरस सल्फेट, या फिर है ना बच्चों प्लस टू है, फेरस सल्फेट डाला तो कौन सा एसिडिफाइड, ये H two S O four क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड, क्या है ये, सल्फ्यूरिक एसिड। नाम लिखना जरूरी होगा, प्रैक्टिस हो जाती है इससे, और इसको मार्क भी होते हैं बच्चों। सल्फ्यूरिक एसिड अगर आपने डाला तो फेरस का फेरिक सल्फेट मिलेगा, क्या मिलेगा, फेरिक सल्फेट। तो फेरिक सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है, F E two S O four taken thrice, इसको बोलेंगे फेरिक सल्फेट। क्या बोलेंगे, फेरिक सल्फेट। अभी इसको बैलेंस करेंगे हम, डोंट वरी, फेरिक सल्फेट मिलेगा प्लस प्लस। अब एम एन दिख रहा है, S O four, M N और एस ओ फोर क्या मिलेगा, M N S O four, manganese sulphate, okay, manganese sulphate plus potassium और सल्फेट क्या मिलेगा, के टू एस ओ फोर। सबको अभी याद हो गया होगा, K two S four, S O four, manganese, M G नहीं बच्चों, M N, I am really sorry बच्चों, एम एन है ना, एम एन, एम एन मतलब मैग्नीज, तो इसका नाम होगा मैग्नीज सल्फेट, मैग्नीज सल्फेट, ठीक है, मैग्नीज सल्फेट। और ये जो होता है हमारा, इसका नाम होगा पोटेशियम सल्फेट, पोटेशियम सल्फेट। अब बचेगा क्या, पानी बनेगा बच्चों इसके साथ, ठीक है, potassium sulphate, manganese sulphate, iron sulphate, potassium sulphate, manganese sulphate, iron sulphate, ठीक है, इसके साथ पानी, पानी को आखिरी में बैलेंस करेंगे, डोंट वरी, ठीक है। अब देख लो बच्चों, आराम आराम से इसको बैलेंस करते हैं। सबसे पहले पोटेशियम को बैलेंस करेंगे। इधर पोटेशियम कितने हैं, दो है, तो यहाँ पर कितने पोटेशियम लेना पड़ेगा, दो पोटेशियम लेना पड़ेगा। तो पोटेशियम अगर दो ले लिया आपने तो मैग्नीज कितने हो गए, दो। तो सिंपली इसको क्या करो आप, टू से मल्टीप्लाई कर लो, इसको टू से मल्टीप्लाई करो, two M N S O four. अब बच्चों इतना याद रखो, कुछ ना कुछ तो याद रखना पड़ेगा ना बच्चों, ये ऑड रिएक्शन है, इसमें जो होता है F E S O four दस लेना पड़ता है, इतना याद रखो, बाकी रिएक्शन ऑटोमेटिक बैलेंस हो जाएगी, ठीक है। ऐसे बैलेंस करते जाओगे प्रोसीजर वाइज पंद्रह मिनट लग जाएँगे उसको, ठीक है। शॉर्टकट क्या है, दस F E S O four लेना पड़ता है, इतना हो जाएगा, याद रह जाएगा, नो प्रॉब्लम। अगर दस F E S O four लोगे आप तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कितने से, फाइव से, आराम से समझ जाओगे, फाइव, फाइव इंटू टू टेन। अब देख लो रहा क्या बात, किसकी बात रही, अब एस ओ फोर की रही बच्चों, तो कि देख लो बच्चों इधर एस ओ फोर कितने हैं, अ, ये एक, पांच त्रिक पंद्रह, ये पंद्रह और ये दो सत्रह, सत्रह और एक अठारह एस ओ फोर है, अठारह। इधर कितने हैं, दस, तो ये कितना लेना पड़ेगा? आठ। ये दस एसओ फोर और ये आठ एसओ फोर, मतलब कितने हो गए? अठारह एसओ फोर। कितने हो गए? अठारह एसओ फोर, राइट, करेक्ट। अब बचता क्या है? एच टू ओ कितने लेने हैं? एच टू ओ। तो हाइड्रोजन देख लो बच्चों, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, कहीं पर भी यूज नहीं हुआ, तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं? सोलह। तो इसको आठ से मल्टीप्लाई करो। अब चेक करो, hundred percent the reaction is balance. तो यहाँ पर क्या हो रहा है? या फेरस सल्फेट, मतलब यहाँ पर ये कौन से फॉर्म में है? या फी प्लस प्लस, और फेरस सल्फेट का हो रहा है फेरिक सल्फेट, फेरिक सल्फेट मतलब एफ ई प्लस प्लस प्लस। तो एफ ई प्लस टू का प्लस थ्री कैसे होगा? बाय गिविंग द इलेक्ट्रॉन. तो ऐसे भी हम पता कर सकते हैं, we are declaring that the process is oxidation. कौन सी प्रोसेस है? Oxidation. किसका oxidation? फेरस सल्फेट का। और कौन करवा रहा है? के एम एन ओ फोर और एच टू एस ओ फोर का मिक्सचर, इसीलिए इन दोनों के मिक्सचर को बोलेंगे ऑक्सीडेंट या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडेंट या oxidising agent. Hence what is oxidation? Addition of oxygen, removal of hydrogen, losing of electron. This is called as oxidation. इन सभी को क्या बोलेंगे? Oxidation. क्या बोलेंगे? Oxidation. ठीक है, let us move to the next topic, that is reduction. क्या reduction? एकदम इसके रिवर्स होता है बच्चों reduction. पहले हम इसकी डेफिनेशन लिख लेंगे बच्चों, किसको बोलेंगे reduction? The chemical reaction in which reactant gains the hydrogen. The chemical reaction in which, the chemical reaction in which reactant gains the electron. वहां पर क्या था? Reactant gain the oxygen, reactant gain, gain मतलब मिळवणे, gains, uh, the chemical reaction in which uh, reactant gains hydrogen, sorry, reactant gains hydrogen और, और lose electron और, uh, lose sorry lose oxygen, I am really sorry बच्चों, loses oxygen, उसका रिवर्स बच्चों। वहां पर क्या हो रहा था भाई? ऑक्सीजन ऐड हो रहा था, यहाँ पर ऑक्सीजन बाहर जा रहा है। वहां पर क्या था? वहां पर कहां पर oxidation में हाइड्रोजन लूज हो रहा था, यहाँ पर हाइड्रोजन गेन हो रहा है, loses oxygen to form a product, to form, to form a product, to form product is called, is called reduction. इसको क्या बोलेंगे? Reduction. ठीक है, सिंपली इसको क्या बोलेंगे बच्चों? Reduction. So this is the reduction. अब इसके एग्जांपल देखते हैं। एग्जांपल नंबर फर्स्ट, ठीक है, तो एग्जांपल नंबर फर्स्ट क्या बच्चों? Gaining hydrogen, gaining hydrogen, hydrogen का गेन करना क्या होता है? Reduction. अब कैसे गेन कर रहा है देखो, जो कॉपर ऑक्साइड होगा, कॉपर ऑक्साइड सी यू ओ, इसको बोलेंगे कॉपर ऑक्साइड, कॉपर ऑक्साइड, ठीक है, इसमें डालेंगे हाइड्रोजन, क्या डालेंगे? हाइड्रोजन। अब ये जो कॉपर ऑक्साइड होता है बच्चों, कॉपर ऑक्साइड होता है ब्लैक कलर का, कौन से कलर का? ब्लैक कलर का। हमने ऑलरेडी रिएक्शन देखी हुई है बच्चों, यहाँ ब्लैक कलर का जो कॉपर ऑक्साइड होता है, इसमें अगर हमने हाइड्रोजन पास किया तो क्या हो जाएगा, ये H2 और ये O बाय प्रोडक्ट होगा H2O और रेडिश कलर का, लाल कलर का, क्या बच्चों, लाल कलर का, ये लिक्विड, ये लिक्विड है, ये लाल कलर का कॉपर बनेगा सॉलिड, ये कॉपर बनेगा, कॉपर। और कॉपर कैसा होता है, रेडिश कलर का होता है। कैसे होता है, reddish coloured layer of copper, ये रेडिश कलर का होता है, याद रखना। ये कैसे कलर का होता है, reddish colour layer of copper is form, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, ऑक्सीजन गेन हुआ, तो ये क्या है, reduction है। क्या है, reduction है। दूसरा क्या बच्चों, और एक एक एग्जांपल बता दूं मैं आपको गेनिंग ऑफ हाइड्रोजन का, तो carbon solid plus H two gas, carbon solid plus H two gas that gives methane gas, C H four होता है बच्चों, मीथेन का फॉर्मूला सी एच फोर, या हाइड्रोकार्बन होता है, पढ़ना है हमें आगे। ये होता है methane, very beautiful compound methane. तो हाइड्रोजन चार है तो सिंपली आप इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, ये था हमारा कार्बन, ये हाइड्रोजन और मीथेन मिला। तो इसमें भी क्या हुआ, हाइड्रोजन ऐड हुआ बच्चों, हाइड्रोजन ऐड हुआ, hence it is also the, क्या है बच्चों ये, ये भी क्या है हमारा, ऑक्सीडे सॉरी reduction है। क्या है, reduction है। अब अगर आप क्या कहोगे कि लूजिंग ऑफ ऑक्सीजन का एक एग्जांपल बताओ, तो आप कैसे बताओगे बच्चों, लूजिंग ऑफ ऑक्सीजन का एग्जांपल हम कैसे बताएंगे, देख लो, silver oxide, okay number two example number या three, losing of, losing of oxygen, losing of oxygen. तो सिल्वर ऑक्साइड Ag2O, ये क्या करेगा, Ag देगा और O2 देगा, Ag देगा और O2 देगा, ठीक है। O2 लेने के लिए इसको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये 2 ले लिया तो ये 4 हो जाएगा और ये O2 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, इसने ऑक्सीजन दिया, ऑक्सीजन दिया, तो losing of oxygen is reduction, losing sorry losing of oxygen is reduction, right, losing of oxygen is reduction, ठीक है। उसके बाद fourth one, fourth one gaining of electron, gaining of electron, gaining of electron मतलब क्या बच्चों, देख लो, F E plus plus plus, अगर इसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया तो एफ ई प्लस प्लस मिल जाएगा, मतलब फेरिक से फेरस बनना, फेरिक से फेरस बनना, this is nothing but your reduction. मतलब उसने इलेक्ट्रॉन लिया ना, मतलब हाइड्रोजन का लेना, ऑक्सीजन का देना या इलेक्ट्रॉन का लेना, इन सभी को क्या बोलेंगे, इन सभी को बोलेंगे reduction. क्या बोलेंगे, reduction. अब जो reduction करवा रहा है उसको बोलेंगे रिडक्टेंट या रिड्यूसिंग एजेंट, उसको बोलेंगे रिडक्टेंट या रिड्यूसिंग एजेंट। जैसा ऑक्सीडेंट था वैसे ही रिडक्टेंट भी होता है, जैसे oxidation था वैसे रिडक्टेंट भी होता है, ठीक है। कई बार देख लो बच्चों, ठीक है, चलो लिख लेंगे। अब यहाँ पर आपको ज्यादा detail में एग्जांपल नहीं दिया गया है, फिर भी मैं आपको बता दूंगा, लिखो, डोंट वरी। तो देख लो बच्चों क्या करेंगे हम, सपोज चलो देख लो, रिडक्टेंट, क्या बच्चों लिखो, रिडक्टेंट और रिड्यूसिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है, तो क्या बोलेंगे, the chemical compound, the chemical compound which brings about reduction, the chemical compound, the chemical या कंपाउंड या कुछ भी हो सकता है, the chemical compound which bring about, which bring about, about reduction, which bring about reduction, जो reduction करवाता है ऐसा एजेंट, वो रिड्यूसिंग एजेंट या reductant. The chemical compound which bring about reduction by making, by making hydrogen available, by making hydrogen available, available is called, is called reductant, reductant या रिड्यूसिंग एजेंट। जैसे कि बेस्ट एग्जांपल मैं बता दूं आपको, suppose C H two double bond C H two है बच्चों, इसका नाम है इथीन। अब ये आपके सिलेबस में नहीं है फर्स्ट टर्म में, सेकंड टर्म में आ जाएगी रिएक्शन। अब इसमें क्या किया हमने, हाइड्रोजन डाला। अब कहां से लाया हाइड्रोजन, हाइड्रोजन लाया हमने रेनी निकेल से। तो हाइड्रोजन लाने का काम किसने किया, रेनी निकेल ने। तो रेनी निकेल क्या हो गया, रिड्यूसिंग एजेंट। तो सिंपली क्या होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड होगा, डबल बॉन्ड ब्रेक होके सिंगल बॉन्ड बन जाएगा C H three dash C H three. तो इथीन से बनेगा इथेन। क्या बनेगा, इथेन। सो इथीन से इथेन बनना ये reduction है। किसने करवाया, रेनी निकेल ने। कैसे करवाया, हाइड्रोजन अवेलेबल करके। तो इसको बोलेंगे, इसको बोलेंगे रिडक्टेंट। ये क्या होगा, रिडक्टेंट या रिड्यूसिंग एजेंट। और प्रोसेस कौन सी है, reduction, because hydrogen क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। ठीक है, चलो लिख लो, हो गया, हो गया, चलो ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि कहां पर oxidation हो रहा है और कहां पर reduction हो रहा है, और फाइनली हम क्या देखेंगे, Redox Reaction. क्या देखेंगे, Redox Reaction. तो पहले हम देख ले, identify following reaction under oxidation और reduction. Number one, first example है, number one, F E plus S that gives F E S. Pause करके ट्राई करते जाओ बच्चों। Number two, number two, second one है बच्चों, सेकंड वन है देख लो, A G two O, A G two O, two A G two O that gives four A G plus O two. ये कौन सी रिएक्शन है आपको आइडेंटिफाई करना है, oxidation या reduction. थर्ड वन है two M G, two M G plus O two that gives two M G O. ये पता करना है आपको oxidation है या reduction है। And finally fourth one, N I मतलब निकेल होता है बच्चों, nickel oxide plus H two that gives, that gives N I plus H two O, N I plus H two O. पहले तो ये समझ लो बच्चों कि यहां पर ऑक्सीजन बाहर जा रहा है, तो ऑक्सीजन का बाहर जाना is reduction.
ये क्या है? Reduction है। क्यों reduction है? Because oxygen, oxygen is losing, तो ऑक्सीजन का लूज करना, ऑक्सीजन का लूज करना क्या होता है? Reduction. क्या होता है? Reduction. यहां पर ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ये है oxidation. ये क्या है? Oxidation. क्यों? Because oxygen is adding, oxygen add हो रहा है, इसलिए ये क्या है? Oxidation है। यहां पर ऑक्सीजन लूज हो रहा है, देखो ना, ऑक्सीजन लूज हो रहा है, तो ये reduction है। This is reduction. क्यों reduction? Because oxygen is losing, oxygen is losing, oxygen is losing. यहां पर ऑक्सीजन क्या हो रहा है? लूज हो रहा है, तो oxygen is losing, hence it is the, uh, ये reduction है। ठीक है, फोर्थ वन क्या है हमारा? Fourth one is reduction. Okay, अब प्रॉब्लम यह है कि सर यहां पे कैसे पता करें कि भाई oxidation हो रहा है या reduction, तो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा बच्चों आपको। देख लो, देख लो, एफ ई प्लस प्लस का एफ ई प्लस थ्री हो जाना, मतलब ये कैसे होगा? इलेक्ट्रॉन देने के बाद होगा। ठीक है, तो ये इसके सर पर कितना चार्ज था? प्लस टू, इसके सर पर कितना चार्ज है? प्लस थ्री, तो प्लस टू का प्लस थ्री होना is oxidation, plus three का प्लस टू का प्लस थ्री होना is oxidation. ठीक है, तो अगर oxidation, इसको oxidation नंबर बोलते हैं बच्चों, oxidation नंबर का बढ़ जाना is oxidation, oxidation नंबर का बढ़ जाना is oxidation. जैसे कि best example Cl minus that gives Cl plus electron, Cl plus electron, तो यहां पर इसका oxidation नंबर कितना है? माइनस वन। सर पे का चार्ज oxidation नंबर होता है माइनस वन, यहां पर कितना है सर पे? कुछ भी नहीं, मतलब जीरो। माइनस वन का जीरो होना बढ़ रहा है या कम हो रहा है? बढ़ रहा है ना बच्चों, माइनस वन कम होता है, जीरो ज्यादा होता है, तो बढ़ जाना, oxidation नंबर का बढ़ जाना is oxidation, और oxidation नंबर का घट जाना is reduction. तो चेक करते हैं, आयरन का oxidation नंबर कितना है? जीरो है। कितना है? जीरो। अब यहाँ पर ये माइनस टू और ये प्लस टू, तो यहाँ पर कितना है? प्लस टू है, तो जीरो से प्लस टू हो रहा है, बढ़ रहा है ना बच्चों, मतलब ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो ये क्या है? Oxidation है। Oxidation है, क्या, क्या है? Oxidation है। क्यों? Because electron lose हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन लूज हो रहे हैं। तो कैसे आइडेंटिफाई करोगे? शॉर्टकट मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा अगर सपोज ऐसा होता C U plus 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 two electron minus that gives C U, तो यहाँ पर क्या हो रहा है देख लो, ये प्लस टू है, इसका oxidation number plus one plus one plus two, यहाँ पर सर पे कुछ है क्या? नहीं, तो प्लस टू का जीरो होना reduction, ठीक है, मतलब प्लस टू का जीरो होना, oxidation नंबर कहते हैं इसको। Oxidation नंबर अगर कम हो रहा है तो reduction, oxidation नंबर अगर बढ़ रहा है तो oxidation. ठीक है, तो नोट लिखो बच्चों, लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर कहीं पर भी आइडेंटिफाई करना है और आपको थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है तो ये चेक कर लेना कॉमन सेंस से। Okay, note, uh, increase of, increase of oxidation number is oxidation, is oxidation. जैसे कि एफ ई प्लस प्लस का F E plus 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 होना, इसका oxidation नंबर कितना है? प्लस टू, इसका कितना है? प्लस थ्री, तो प्लस टू का प्लस थ्री इंक्रीज हो रहा है ना, तो oxidation. ओके, या फिर सी एल माइनस का सी एल हो जाना, सी एल या टू सी एल माइनस का सी एल टू हो जाना, इसका oxidation नंबर कितना है? माइनस वन, सर पे कितना चार्ज है? माइनस वन, इसके सर पे कितना चार्ज है? जीरो, तो ये क्या हो गया? Oxidation. और इसके रिवर्स क्या बच्चों, ये हो गया number one, number two decrease of oxidation number, decrease of oxidation number, oxidation number कम होना, oxidation नंबर मतलब उसके सर पे का charge, decrease of oxidation number is reduction. ये क्या होता है? Reduction होता है। जैसे कि suppose A L plus three यानी प्लस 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 का क्या बन जाना? ए एल बन जाना, तो इसका oxidation नंबर कितना है? प्लस थ्री, इसका कितना है? जीरो, सर पे चार्ज है क्या? नहीं, मतलब जीरो, तो प्लस थ्री से जीरो क्या हो गया? डिक्रीज, तो ये क्या है? Reduction. ऐसे ही सी यू प्लस प्लस से सी यू बन जाना, इसका oxidation नंबर क्या है? प्लस टू, इसका क्या है? जीरो, तो प्लस टू से जीरो होना is the reduction. तो oxidation नंबर अगर कम हो रहा है तो that is reduction, और अगर oxidation नंबर बढ़ रहा है तो that is oxidation. Very simple बच्चों, ठीक है। तो ये सारी चीजें अब क्लियर हो गई। तो अब सपोज किसी रिएक्शन में oxidation और reduction दोनों हो रहे हैं तो ऐसे रिएक्शन को बोलेंगे redox chemical reaction. क्या बोलेंगे? Redox chemical reaction. लिखो, हेडिंग लिखो, redox chemical reaction. कौन सी reaction? Redox chemical reaction, redox chemical reaction, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन क्या आएगी? री कहां से आया बच्चों? Reduction से आया। ऑक्स कहां से आया? रीड कहां से आया? Reduction से। ऑक्स कहां से आया? Oxidation से। दोनों का कंबाइन हुआ और बना रिडॉक्स। क्या बना? रिडॉक्स। तो the chemical reaction in which, लिखो, the chemical reaction in which, the chemical reaction in which oxidation and reduction, oxidation and reduction takes place simultaneously, मतलब एक बार, एक दांत, oxidation and reduction takes place simultaneously, takes place simultaneously, ठीक है, क्या बोलेंगे? Takes place simultaneously. The chemical reaction in which oxidation and reduction takes place simultaneously is called, इसको क्या बोलेंगे हम? Is called redox chemical reaction या redox reaction. इसको क्या बोलेंगे? Redox reaction. नेचर के 90% रिएक्शन redox reaction होती है, मतलब जिसमें oxidation और reduction एक साथ होता है, oxidation और reduction एक साथ होता है। जैसे कि सपोज बच्चों ब्लैक कलर कॉपर ऑक्साइड है, ब्लैक कलर कॉपर ऑक्साइड है, ठीक है ना, ये कॉपर ऑक्साइड है, कॉपर ऑक्साइड है, ब्लैक कलर कॉपर ऑक्साइड है। इसमें हमने क्या कर दिया, इसमें हमने हाइड्रोजन गैस पास किया, हाइड्रोजन गैस पास किया तो क्या हो जाएगा बच्चों? कॉपर मिलेगा रेडिश कलर का, कॉपर मिलेगा, कॉपर ऑफ रेडिश कलर, और क्या मिलेगा? एच टू ओ। क्या मिलेगा? एच टू ओ। तो देख लो बच्चों क्या हो गया, कॉपर ऑक्साइड से, देख लो कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बना, कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बना, कैसे? Lose of elect, lose of oxygen, oxygen lose हुआ ना, लूज ऑफ ऑक्सीजन, तो लूज ऑफ ऑक्सीजन क्या होता है? Lose of oxygen is reduction, Lose of oxygen is reduction. तो कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बनना इज reduction. अब देख लो हाइड्रोजन से क्या बना, हाइड्रोजन से क्या बना, हाइड्रोजन ऑक्साइड मतलब H2O। तो इसने क्या किया, ऑक्सीजन को गेन किया, इसने क्या किया, ऑक्सीजन को गेन किया, तो ये क्या हुआ, गेन ऑफ ऑक्सीजन। तो gain of oxygen is oxidation. तो याद रखना एक पे अगर oxidation हो रहा है तो 100% दूसरे पे क्या होगा, reduction होगा। अब जिस पे oxidation, जिस पे reduction हो रहा है वो reduction किसके वजह से हो रहा है, इसके वजह से। तो reduction इस पे हो रहा है इसलिए ये रिडक्टेंट है बच्चों, रिडक्टेंट या रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। अब इस पे oxidation हो रहा है, इस पे oxidation हो रहा है, तो ये क्या है, ऑक्सीडेंट है, इसके वजह से हो रहा है ना, वो ऑक्सीडेंट है, ऑक्सीडेंट है, ठीक है, सिंपली। तो जिसपे जो प्रोसेस हो रही है उसका वो उल्टा एजेंट होगा, मतलब इस पे क्या हो रहा है, oxidation, तो oxidation वाला कौन सा है, रिड्यूसिंग एजेंट है। इस पे कौन सी प्रोसेस हो रही है, reduction, तो reduction वाला कौन सा है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, कौन सा है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है ना। तो इस तरह से होगा। Therefore it is reduction of CuO, तो CuO का क्या हो रहा है, reduction हो रहा है और वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और H2 का क्या हो रहा है, oxidation हो रहा है और वो रिड्यूसिंग एजेंट है। इसके और एग्जांपल ले लेंगे जिसमें हम आइडेंटिफाई करेंगे किस पे oxidation हो रहा है, किस पे reduction हो रहा है, कौन रिड्यूसिंग एजेंट है और कौन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट होता है बच्चों, वो भी कर लेंगे हम, चार पाँच रिएक्शन सॉल्व कर लेंगे जिससे आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। सबसे पहले तो हम देखेंगे H two S, H two S plus S O two, H two S मतलब हाइड्रोजन सल्फाइड, क्या बच्चों, हाइड्रोजन सल्फाइड। तो क्या होगा बच्चों देख लो, H two S plus S O two, इससे मिलेगा, अ, water H two O, H two O, okay. तो अब ऑक्सीजन कितने हैं, दो है बच्चों, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हाइड्रोजन चार पाई, चार पाई चाहिए, तो ये दो और एक तीन सल्फर मिलेंगे, तीन सल्फर। तो हाइड्रोजन सल्फाइड और सल्फर डाइऑक्साइड से सल्फर और हाइड्रोजन ऑक्साइड मिला। तो रिएक्टेंट देखने हैं बच्चों सिर्फ, तो रिएक्टेंट क्या होंगे, एच टू एस से मिला सल्फर, तो एच टू एस से सल्फर कैसे मिला, loss of hydrogen, lose of hydrogen. तो हाइड्रोजन को लूज करने को क्या कहते हैं, lose of hydrogen, lose of hydrogen is oxidation, lose of hydrogen is oxidation, ठीक है। अब एस ओ टू से, एस ओ टू से, अ, एस ओ टू से क्या मिला बच्चों, एस ओ टू से, अ, ओके, एस ओ टू से एच टू एस से एच टू ओ मिला, तो ये हो गया oxidation. अब ये एस ओ टू जो था बच्चों, एस ओ टू से मिला एस, एस ओ टू से मिला S, S O two, sorry, S O two से मिला एच टू ओ, तो कैसे मिला, बाय लॉस ऑफ ऑक्सीजन या फिर by gain of hydrogen, gain of hydrogen हुआ, gain of hydrogen, hydrogen gain किया ना, इस, इसने क्या किया, हाइड्रोजन गेन किया, देखो हाइड्रोजन नया आ गया इसमें, हाइड्रोजन गेन किया, तो gain of hydrogen is reduction, क्या होगा, reduction होगा, क्या होगा, reduction होगा, ठीक है। अब जिसपे oxidation हो रहा है वो रिडक्टेंट है, मतलब रिड्यूसिंग एजेंट है, तो ये रिडक्टेंट होगा या फिर रिड्यूसिंग एजेंट होगा। अब जिसपे reduction हो रहा है वो ऑक्सीडेंट है, ऑक्सीडेंट है, रिवर्स कर देंगे ऑक्सीडेंट, ठीक है। चलो तो इस तरह से हो गया। तो this is the reaction number 1। Let us move on to next reaction which is, uh, MnO2 plus 4HCl, या फिर, uh, CuO का तो हमने देख लिया। Next is MnO2, MnO2, MnO2 manganese oxide, MnO2 plus HCl, HCl that gives H2O, H2O plus MnCl2, MnCl2 manganese, uh, chloride, ठीक है ना। तो ये Mn plus two होता है ना, तो ऑक्सीजन कितने दो, तो इसको दो से मल्टीप्लाई किया तो हाइड्रोजन चार लेना पड़ेगा। चार ले लिए, अ, चार ले लिए तो क्या हो गया भाई, चार अगर ले लिए आपने तो MnCl2 मिला, MnCl2 plus दो क्लोरीन बच जाते हैं तो यहाँ पर Cl2 कर लेंगे सिंपली, इससे क्या हो जाएगा Cl2 बाहर चला जाएगा, ठीक है। Reaction is absolutely balanced, don't worry, okay. तो MnO2 से मिला MnCl2, MnO2 से क्या मिला MnCl2, तो इसमें का O2 गायब हो गया ना, तो loss of oxygen, loss of oxygen is reduction, क्या बच्चों reduction. तो ये क्या होगा आपका reduction होगा, reduction होगा मतलब अब HCl से, HCl से Cl2 बन जाना या HCl से H2O बन जाना, कैसे बन जाना, gain of oxygen, gain of oxygen. तो gain of oxygen is oxidation, oxidation, ठीक है। तो इस पे क्या हुआ oxidation. अब जिस पे reduction हुआ, जिस पे reduction हुआ वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा या उसे बोलेंगे हम ऑक्सीडेंट, और जिस पे oxidation हुआ उसको बोलेंगे रिडक्टेंट, क्या बोलेंगे रिडक्टेंट, ठीक है। तो ये हो गया सेकंड एग्जांपल, सेकंड थर्ड जो भी हो, हो गया बच्चों। चलो और एक एक देखेंगे एग्जांपल, और एक एक देखेंगे। कॉपर ऑक्साइड वाला तो हो गया ना हमारा, कॉपर ऑक्साइड और H2 हो गया हमारा, H2S और SO2 ये भी हो गया बच्चों, अ, कॉपर ऑक्साइड वाला हो गया, MnO2 वाला हो गया, उसके बाद BaSO4। चलो ये करते हैं। Observe the following reaction and answer the question, which type of reaction it is. Okay, तो देख लो बच्चों, BaSO4 barium sulphate, BaSO4 plus 4 carbon, reaction दी गई है क्वेश्चन में, रिएक्शन का टेंशन हमें नहीं लेना है। BaSO4 इससे मिला BAS plus, BAS plus 4CO, 4CO, ठीक है। तो देख लो BaSO4 से मिला BAS, कैसे मिलेगा, ये ऑक्सीजन गायब हो गए, lose of electron, lose of oxygen, lose of oxygen is reduction, lose of oxygen is reduction. अब इसने लूज किए तो ये गेन करेगा 100%, तो इसने ऑक्सीजन गेन करके कार्बन का कार्बन मोनोऑक्साइड बना दिया। Gain of oxygen, gain of oxygen is oxidation. Obvious है ना भाई, एक पहचान लोगे तो दूसरा उसके अपोजिट होगा। तो BAS पे क्या हुआ, BAS पे हुआ reduction, कार्बन पे हुआ oxidation. अब जिस पे reduction हुआ, जिस पे reduction हुआ वो क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो ये है हमारा ऑक्सीडेंट, ये क्या है ऑक्सीडेंट, और जिस पे oxidation हुआ वो है हमारा रिडक्टेंट।
रिडक्टेंट या इसको बोलेंगे हम रिड्यूसिंग एजेंट। कौन सा एजेंट? रिड्यूसिंग एजेंट। ओके, हो गया। तो इस तरह से आप कोई भी रिएक्शन आराम से पता कर सकते हो, ठीक है। अब मुझे बताओ, सपोज, अ, एक ऐसी रिएक्शन है बच्चों, F E plus three plus electron minus that gives F E plus two, तो ये oxidation है या reduction है? सिंपली इसका क्या है प्लस थ्री, इसका क्या है प्लस टू, तो प्लस थ्री से प्लस टू हो जाना मतलब कम हो जाना, कम हो जाना is oxidation, ऐसे लिख सकते हो। सॉरी reduction, reduction बच्चों, आई एम रियली सॉरी बच्चों, reduction, because इलेक्ट्रॉन गेन हो रहा है ना, कम हो जाना इज अ, reduction, ठीक है। तो अच्छे से दिमाग में बिठा लो कौन सा oxidation है और कौन सा, अ, reduction है। तो वेरी सिंपल बच्चों, oxidation और reduction आप आसानी से पसा-, पता कर सकते हो कि कौन सा oxidation है और कौन सा, अ, reduction है, ठीक है। अब इसके बाद हम जो पढ़ने वाले हैं बच्चों, एक आयरन का एग्जाम्पल देखेंगे हम, किस पे oxidation हो रहा है, किस पे reduction हो रहा है। तो let us explain this with the example of iron, ठीक है ना बच्चों। आयरन के एग्जाम्पल से हम ये कुछ चीजें पढ़ लेंगे जो आपके टेक्स्ट बुक में दी गई है। ओके, तो redox reaction takes place during cellular respiration. जो रेस्पिरेशन होता है ना सेल के अंदर, ऑक्सीजन का लेना और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर रिलीज करना, ये भी एक Redox Reaction है बच्चों, ठीक है। Here the molecule, uh, of the enzyme called, uh, cytochrome C oxidase help the transport of electron to bring about this reaction, ठीक है ना। मतलब यहाँ पर कौन सा एंजाइम यूज होता है, जो एंजाइम यहाँ पर यूज होता है, एंजाइम यूज होता है साइक, अ, क्या है बच्चों, साइटोक्रोम। अब ये बायोलॉजी का पार्ट है, साइटोक्रोम समझ लेना, सिर्फ एमसीक्यू आ सकता है, याद रखो। एंजाइम साइटोक्रोम सी नाम का एंजाइम हेल्प करता है इलेक्ट्रॉन के लेने देने में, ठीक है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म की प्रोसेस रेफर करो बोल रहा है वो, ठीक है। तो मतलब हम जो रेस्पिरेशन कर रहे हैं, ऑक्सीजन अंदर ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक Redox Reaction है, ठीक है। अब इसके बाद बच्चों एक रिएक्शन लिखता हूं मैं, आपको बताना है कौन सी oxidation है और कौन सी reduction है, ठीक है। तो ये एफ ई, एफ ई से बना एफ ई ओ और एफ ई ओ से बना एफ ई टू ओ थ्री। तो देख लो बच्चों, ये है आयरन, आयरन या इसको फेर आयरन, ठीक है। ये है फेरस ऑक्साइड। कौन सा oxide? Ferrous oxide. Why ferrous? देख लो बच्चों आराम से, ये माइनस टू होगा, ये प्लस टू होगा, समझ रहे हो। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, ये प्लस थ्री होगा, ये माइनस टू होगा, three into minus two minus six, plus three into two plus six, plus three minus six, तो ये होगा फेरिक ऑक्साइड। ये क्या होगा? Ferric oxide. अब आराम से ऑब्जर्व करना, इसका जो oxidation स्टेट है जीरो, इसका क्या है प्लस टू, इसका क्या है प्लस थ्री, तो जीरो से क्या बना प्लस टू, तो ये oxidation है, oxidation, ठीक है। प्लस टू से क्या बना प्लस थ्री, तो ये क्या है oxidation, क्या है oxidation है। अब अगर इसका उल्टा सोचोगे, इसके रिवर्स में सोचोगे, उल्टा हो गया आप इधर से इधर, तो फेरिक का फेरस इज अ reduction, ये क्या होगा, reduction होगा। और फेरस से फिर ये बन जाना, ये भी क्या हो जाएगा, reduction. क्या होगा, reduction, ठीक है। तो oxidation and reduction are, uh, reverse of each other, ये क्या होता है, एक दूसरे के अपोजिट होता है। तो oxidation and reduction are opposite to each other, समझ गए आप। तो इस तरह से ये होता है oxidation एंड, uh, reduction. क्या होता है, oxidation एंड reduction. तो यहाँ पर इस लेक्चर को हम खत्म करेंगे बच्चों, बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर था, इसमें हमने oxidation और reduction पढ़ा। Oxidation मतलब ऑक्सीजन ऐड होना, हाइड्रोजन दे देना, इलेक्ट्रॉन दे देना या oxidation नंबर का बढ़ जाना। जो भी oxidation करवाता है उसे कहते हैं ऑक्सीडेंट। Reduction मतलब हाइड्रोजन का ले लेना, ऑक्सीजन का दे देना, इलेक्ट्रॉन का ले लेना, oxidation नंबर का कम हो जाना। और जो भी reduction करवाता है उसको कहते हैं, सॉरी, जो भी reduction करवाता है उसे कहते हैं रिडक्टेंट। तो रिडक्टेंट पे क्या होगा, oxidation, ऑक्सीडेंट पे क्या होगा, reduction. Okay, all the very best.